जय हिंद दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों SSC CGL CHSL के लिए हम फिर से वीडियो दोबारा से बढ़िया से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने रहा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट डैश की एक इकाई है दोस्तों, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऊर्जा। ऊर्जा जो है आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, इलेक्ट्रॉन वोल्ट की जो इकाई है वो ऊर्जा हो जाएगी। और दोस्तों जो ऑप्शन दिए गए इनकी हम यूनिट के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि विभवांतर की जो यूनिट होती है वो दोस्तों वोल्ट होती है, तो यहाँ पर विभवांतर की ऐसा यूनिट वोल्ट हो जाएगी। ऐसे ही विद्युत धारा की जो इकाई होती है वो एम्पियर होती है, शक्ति की जो इकाई होती है वो वॉट होती है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर चारों ऑप्शन के बारे में अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगले क्वेश्चन के चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक सदस्यों में से एक थे? तो यहाँ पर आपका दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा राम प्रसाद बिस्मिल। राम प्रसाद बिस्मिल आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा option A, Ram Prasad Bismil Hindustan Republic Association के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। तो दोस्तों हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ssc को पसंद है, तो रिपब्लिक एसोसिएशन के बारे में थोड़ा सा हम विस्तार में जान लेते हैं, जिससे कि हम हर एग्जाम में क्वेश्चन इजीली क्लिक कर सकें। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपके लिए बढ़िया से फुल जानकारी लेकर आया हूँ। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना जो है अक्टूबर 1924 में हुई थी, आपको ये अच्छे से याद रखना है। तो इसमें कौन-कौन से क्रांतिकारियों ने भाग लिया था ये मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर राम प्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी, तो यहाँ पर राम प्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी, चंद्रशेखर आजाद, सचिंद्र नाथ सान्याल, सचिंद्र नाथ सान्याल आदि ने कानपुर में की थी। तो यहाँ पर आपको ये क्लियर हो गया होगा फ्रेंड्स कि हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना अक्टूबर 1924 में हुई थी, उसमें चार क्रांतिकारी शामिल थे, इन्होंने मिलके कानपुर में स्थापना की थी। तो मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, राम प्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी, चंद्रशेखर आजाद, सचिंद्र नाथ सान्याल, इन तीनों ने मिलकर हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना की थी। तो दोस्तों I hope आपको क्लियर हो गया होगा अच्छे से। अब हम चलेंगे अगले प्रश्न की ओर। निम्न में से कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जिसमें गर्म कम सघन पदार्थ ऊपर की ओर उठते हैं तथा उन्हें ठंडे अधिक सघन पदार्थों द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया जाता है? तो इसे संवहन बोलते हैं, कन्वेक्शन बोलते हैं। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया है। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। निम्न में से किसने उन्नीस में भारत के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई की जगह ली? तो 1979 उन्नीस में प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई की जगह जो ली थी, चौधरी चरण सिंह ने ली थी। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, मोरारजी देसाई से पहले इंदिरा गांधी थी, आपको याद रखना है। मोरारजी देसाई से पहले कौन थी? इंदिरा गांधी, 1975 के समय। ध्यान रखना है, 1976 में जब संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयालीस बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था दोस्तों, सॉरी, तो आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ छिहत्तर में उस समय प्रधानमंत्री कौन था? तो आपको याद रखना इंदिरा गांधी थी। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के समय इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री थी, जब मौलिक कर्तव्यों में करेक्शन किया गया था, अमेंडमेंट सुधार संशोधन किया गया था। ऐसे ही आपको ध्यान रखना है कि मोरारजी देसाई से पहले इंदिरा गांधी, फिर मोरारजी देसाई के बाद चौधरी चरण सिंह बने और चौधरी चरण सिंह के बाद दोबारा से इंदिरा गांधी बनी थी। ये आपको याद रखना है। मोरारजी देसाई से पहले इंदिरा गांधी थी और चौधरी चरण सिंह के बाद भी इंदिरा गांधी बनी थी भारत की प्रधानमंत्री। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री से SSC डिपार्टमेंट बहुत लगाव रखता है, तो हम भी प्रधानमंत्रियों के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, जो कि आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं भारत के प्रधानमंत्री। तो दोस्तों पहले यहाँ पर भारत के प्रधानमंत्री रह चुके हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। ध्यान रखना 1889 में इनकी यहाँ पर जन्म होता है और उन्नीस सौ चौंसठ में मृत्यु हो जाती है। अगर मैं बात करूं कि यहाँ पर इन्होंने कार्यभार कब संभाला था, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कार्यभार जो संभाला था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, और दोस्तों 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को इनकी मृत्यु हो गई थी। अगर मैं बात करूं भारत के पहले प्रधानमंत्री हैं और भारत के सबसे लंबे समय तक रहने वाले या सेवा प्रदान करने वाले प्रधानमंत्री हैं। कार्यालय इनका ऐसे समाप्त हुआ कि जब जो प्रधानमंत्री थे उसी समय प्रधानमंत्री रहते हुए इनकी मृत्यु हो गई थी। इनका कुल कार्यकाल कई बार परीक्षा में पूछा गया है, सबसे ज़्यादा रहा इसलिए। तो दोस्तों इनका कार्यकाल लगभग सत्रह साल तक रहा, तो सोलह साल दो सौ छियासी दिन तक भारत, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का कार्यकाल रहा। इनकी मृत्यु 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को हुई थी, ये आपको याद रखना है। अगले पॉइंट की ओर चलेंगे दोस्तों। अगले जो दूसरे भारत के प्रधानमंत्री रहे वो गुलजारी लाल नंदा थे। दोस्तों जो अगले भारत के प्रधानमंत्री थे, दूसरे, दूसरे भारत के प्रधानमंत्री जो भारत के पहले कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे। क्यों? क्योंकि पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हो गई तो यहाँ पर दूसरे भारत के गुलजारी लाल नंदा प्रधानमंत्री बने। तो आपको ध्यान रखना है, जब 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हुई तब इनको कार्यवाहक के रूप में प्रधानमंत्री बना दिया गया और ये 9 जून उन्नीस सौ चौंसठ तक बने रहे। फिर दोस्तों हम बात करेंगे आगे चल के, ध्यान से समझना, भारत के तीसरे प्रधानमंत्री कौन बने? तो भारत के तीसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री बने।
ये 9 जून उन्नीस सौ चौंसठ को बने और 11 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ तक रहे। उन्होंने 1965 में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान जय जवान जय किसान का नारा दिया था। ये आपको अच्छे से याद रखना है। इनका कार्यकाल एक वर्ष 216 दिन तक रहा। ठीक है दोस्तों, अगली पॉइंट की ओर चलेंगे। अगली पॉइंट की ओर चलते हैं। गुलजारी लाल नंदा फिर से प्रधानमंत्री बनते हैं 11 जनवरी 1966 से 24 जनवरी 1966 तक। तेरह दिन का इनका कार्यकाल रहा। इससे पहले भी दोस्तों इनका तेरह दिन का कार्यकाल रहा था। यहाँ पर देखेंगे जब पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हो गई, उसके बाद आप देखेंगे लाल बहादुर शास्त्री की भी मृत्यु हो जाने के बाद ताशकंद में फिर से ये कार्यवाहक के रूप में प्रधानमंत्री बने थे गुलजारी लाल नंदा। तो तेरह दिन का इनका कार्यकाल फिर से रहा था। फिर चौथे प्रधानमंत्री होने के बाद गुलजारी नंदा, फिर उसके बाद पांचवें प्रधानमंत्री कौन बनी? इंदिरा गांधी बनी। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री, भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? इंदिरा गांधी बनी। तो दोस्तों 24 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को भारत की पहली प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी बनती हैं और 24 मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर को ये इस्तीफा दे देती हैं, सरकार इनकी गिर जाती है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि उन्नीस सौ सतहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार गिर जाती है, जी ध्यान रखना है। अब हम चलते हैं आगे की ओर। मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई जो हैं पीएम बनने वाले सबसे बुजुर्ग, ठीक है, ध्यान रखना है। इक्यासी वर्ष की उम्र में मोरारजी देसाई भारत के प्रधानमंत्री बने थे। तो सबसे उम्रदार जो प्रधानमंत्री बने थे इक्यासी वर्ष में मोरारजी देसाई, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे युवा जो प्रधानमंत्री रहे हैं अभी तक भारत के, तो राजीव गांधी रहे हैं। अभी आगे चल के इनके बारे में भी चर्चा करते हैं। तो दो साल एक सौ छब्बीस दिन का कार्यकाल रहा छठवें प्रधानमंत्री के रूप में मोरारजी देसाई का। मोरारजी देसाई के बाद चौधरी चरण सिंह भारत के प्रधानमंत्री बने। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना है। चौधरी चरण सिंह जो हैं केवल पीएम जिन्होंने संसद का सामना नहीं किया, मतलब एक भी दिन संसद भवन नहीं गए। चौधरी चरण सिंह एक भी दिन संसद भवन नहीं गए। फिर मोरारजी चौधरी चरण सिंह के बाद इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री बनी। जी आपको याद रखना है। इंदिरा गांधी आठवीं दोबारा से प्रधानमंत्री बनी, चार साल दो सौ इक्यानवे दिन भारत की प्रधानमंत्री रही। पहली महिला जिन्होंने दूसरे कार्यकाल के लिए पीएम के रूप में कार्यभार संभाला। तो यहाँ पर जो आपको बात समझ में आ गई। नवे राजीव गांधी इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी से दो दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक इंदिरा गांधी की मृत्यु के पश्चात आप देखेंगे राजीव गांधी बन जाते हैं। सबसे कम उम्र में पीएम बनने वाले यहाँ पर राजीव गांधी जी हैं। चालीस वर्ष में, मात्र चालीस वर्ष में प्रधानमंत्री बन गए। राजीव गांधी के बाद बीपी सिंह भारत के प्रधानमंत्री बने थे। बीपी सिंह भारत के प्रधानमंत्री। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे दोस्तों। तो स्वामी यहाँ पर दयानंद सरस्वती जो हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में कौन सा कथन असत्य है दोस्तों? यहाँ पर इनकरेक्ट ऑप्शन बताना है कौन सा है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक लिखी है, बिल्कुल सही है। उनका जन्म गुजरात में हुआ था, बिल्कुल सही है। आर्य समाज के संस्थापक हैं स्वामी दयानंद सरस्वती, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर अगर बात की जाए ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज की संस्थापक हैं, बिल्कुल गलत है। स्वामी दयानंद सरस्वती ने किसकी स्थापना की थी? आर्य समाज की। और ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की है? राजा राम मोहन राय, जिन्हें ट्रिपल आर के नाम से भी जाना जाता है। ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। तो दोस्तों थोड़ा सा हम दयानंद सरस्वती के बारे में जान। आर्य समाज के संस्थापक आपके सामने आ चुके हैं। आर्य समाज के संस्थापक जो हैं स्वामी दयानंद सरस्वती जी हैं। तो इनके बारे में थोड़ी सी बात को जान लेते हैं। आर्य समाज की जो स्थापना है वो कहाँ पर हुई थी, कब हुई थी, संस्थापक तो आपको बता ही दिया है, इसके बारे में जान लेते हैं। 10 अप्रैल 1875 को स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। कहाँ पे की थी? बम्बई में की थी। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ध्यान रखना। संस्थापक कौन है? दयानंद सरस्वती जी संस्थापक हैं, जो आपको अच्छे से याद रखना है। अगर बात की जाए आर्य समाज का मुख्यालय वर्तमान में कहाँ है, तो आर्य समाज का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? नई दिल्ली में। आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। निम्न में से कौन सी योजना ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवाओं को तेज करने में मदद करने के उद्देश्य से बनाई गई है? तो यहाँ पर प्रधानमंत्री वाणी आपका ऑप्शन भी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों छोटा सा मोटिवेशन जिससे आपका थोड़ा सा मनोबल बढ़ेगा। जो चल रहा है उसके पाँव में जरूर छाला होगा, जो चल रहा है उसके पाँव में जरूर छाला होगा, बिना संघर्ष के चमक नहीं मिलती, जो जल रहा है तिल तिल पर उसी दिए में उजाला होगा। तो दोस्तों इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। डैश गुर्दे मतलब किडनी की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई क्या है? तो मैंने आपको पहले बता चुका हूँ SSC MTS के बहुत सारे वीडियोस में, जो कि उत्तर क्या हो जाएगा, विक्राणु मतलब नेफ्रॉन आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जो मैंने SSC MTS की वीडियोस कराई हैं वो आप देख सकते हैं, वो भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस वीडियो में भी आप अंत तक बने रहें। तो ध्यान से अगले क्वेश्चन की ओर भागेंगे, जल्दी से भागना ही है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन किताब उल हिंद का लेखक है? दोस्तों कौन सी पुस्तक का नाम मैंने पूछा है, यहाँ पर दिया गया है किताब उल हिंद का लेखक था जिसने अपनी पुस्तक में आरंभिक ग्यारहवीं पुस्तक के मतलब ग्यारहवीं शताब्दी के भारत का महत्वपूर्ण विवरण दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों आपसे क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से पूछा है, कह रहा है किताब उल हिंद। दोस्तों मैं आपको बता दूं किताब उल हिंद जो है इसका दूसरा नाम है तहकीक ए हिंद। क्या नाम है दोस्तों? तहकीक ए हिंद, जो कि M P P S C 2023 में क्वेश्चन भी पूछा गया है। तो तहकीक ए हिंद जो कि अगर बात की जाए हिंदी में तो हिंदी में क्या बोलेंगे इसको?
तो हिंदी में बोलेंगे भारत की खोज। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, किताब उल हिंद जो लेखक हैं वो कौन है? अल बरूनी है। तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पर अल बरूनी की बात की जा रही है। तो अल बरूनी किताब उल हिंद या फिर तहकीक ए हिंद के लेखक हैं, जिन्होंने ग्यारहवीं शताब्दी के आरंभ में भारत के विवरण की बात करी है। मैं दोस्तों इसके अलावा भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूँ। जो अल बरूनी है वो महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। अल बरूनी जो है महमूद गजनवी के साथ भारत आया था, जी आपको अच्छे से याद रखना है। हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। गुरुद्वारा पातालपुरी साहिबा डैश नदी के तट पर स्थित है। तो गुरुद्वारा दोस्तों पातालपुरी साहिब जो है सतलुज नदी के किनारे अवस्थित है। तो सतलुज नदी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जनवरी 2021 में लेह में अब तक का पहला आइस क्लाइंबिंग महोत्सव डैश घाटी में मनाया गया है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर हो जाएगा नुब्रा घाटी। नुब्रा घाटी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और जो नुब्रा घाटी है वो कहाँ पर है दोस्तों? तो मैं आपको बता दूं नुब्रा घाटी जो है लद्दाख में है, जी ध्यान रखना। लेह लद्दाख आपने सुना ही है, लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में है। और लद्दाख जो केंद्र शासित प्रदेश है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा स्थान तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है? तो तांबे की खदान के लिए प्रसिद्ध जो है खेतड़ी। खेतड़ी आपका बिल्कुल सही उत्तर दे जाएगा। खेतड़ी जो है दोस्तों राजस्थान में है, ये आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। अगला प्रश्न, बाघमारा कीट भोजी घटपर्णी मतलब पिचर प्लांट अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों आपसे पूछ रहा है बाघमारा कीट भोजी घटपर्णी अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो ऑप्शन आपका B Meghalaya is the right answer हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे दोस्तों। विशिष्ट लेन देन संदर्भ संख्या डैश वर्णों का एक कोड है जिसका उपयोग आरटीजीएस प्रणाली में विशिष्ट लेन देन की पहचान में किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर 22 वर्णों का कोड है जो आरटीजीएस प्रणाली में लेन देन के पहचान के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन, 15 मार्च 1950 को भारतीय योजना आयोग का यहाँ पर गठन हुआ था। पंडित जवाहरलाल नेहरू पहले इसके अध्यक्ष थे। तो क्वेश्चन पूछा गया है भारतीय योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो 1985 में की गई थी। तो ध्यान रखना है 15 मार्च 1985 को, 1950 को दोस्तों, सॉरी 1950 को स्थापित की गई थी। और इसके अध्यक्ष कौन बने थे? तो दोस्तों इसके अध्यक्ष प्रथम जो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। 2014 में दोस्तों योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग आया। तो जी आपको ध्यान रखना है, एक जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई थी और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री जी होते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण, इससे संबंधित मैं आपको बहुत सारी जानकारी दूंगा जो कि आपको बहुत ध्यान सुननी है और नोट डाउन भी कर लेनी है। लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, तो दोस्तों यहाँ पर दूसरे गोलमेज सम्मेलन की बात कर रहा है। इससे पहले मैं आपको डिटेल में सभी गोलमेज सम्मेलन की जानकारी देता हूँ। दोस्तों 1930 में पहला गोलमेज सम्मेलन होता है, फिर दोस्तों 1931 में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन होता है, फिर दोस्तों 1932 में तृतीय गोलमेज सम्मेलन होता है। तीनों के तीनों जो गोलमेज सम्मेलन है वो लंदन में आयोजित किए जाते हैं। कहाँ पर आयोजित किए जाते हैं दोस्तों? तीनों के तीनों दोस्तों जो गोलमेज सम्मेलन है लंदन में आयोजित किए जाते हैं और तीनों के तीनों गोलमेज सम्मेलनों में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी उपस्थित थे। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी तीनों गोलमेज सम्मेलन में उपस्थित थे। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर बात बताऊं, तीनों गोलमेज सम्मेलनों का कोई हल नहीं निकला, सब ऐसे ही फालतू थे, बेवकूफ़ बनाया जा रहा था भारतीयों को वहाँ पर बुला के बस ऐसे झांसा देना। लेकिन यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कब भारत की तरफ से महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था? तो दोस्तों 1931 में महात्मा गांधी जी ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, वो लंदन जाके पार्टिसिपेट किए थे। तो महात्मा गांधी जी ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में भाग लिया था। तो आशा करूंगा कि आपको तीनों गोलमेज सम्मेलन के बारे में जानकारी प्राप्त हो गई होगी, कब कब हुए थे ये भी मैंने आपको बता दिया। एक बार फिर से बता देता हूँ, पहला गोलमेज सम्मेलन 1930, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931, तृतीय गोलमेज सम्मेलन 1932। तीनों के तीनों गोलमेज सम्मेलन लंदन में हुए। कहाँ पर हुए दोस्तों? लंदन में। तीनों में कौन भारत की तरफ से उपस्थित रहा? बी आर अंबेडकर जी। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में किसने भाग लिया था भारत के से? तो यहाँ पर लीडर थे महात्मा गांधी जी। 1931 में महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था। तो दोस्तों इस तरह से मैंने आपको डिटेल में जानकारी दी, तो आपको डिटेल अच्छी लगी होगी। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगले क्वेश्चन में चलेंगे, निम्न में से किसकी विमा रेखिक संवेग की विमा के समान होती है? तो रेखिक संवेग की विमा के समान होती है आवेग की, ये आपको अच्छे से याद रखना है। अगर मैं डायमेंशन की बात करूं, विमा डायमेंशन की बात हो रही है तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर वजन और बल की एक ही होती है, ध्यान रखना आप। किसकी मैं बता रहा हूँ दोस्तों? वजन, वजन और भार और बल, तीनों की एक ही विमा होती है। वजन, भार और बल तीनों की डायमेंशन एक ही होती है, ध्यान रखना। अगर मैं बात करूं ऊर्जा और कार्य, इन दोनों की भी डायमेंशन एक ही होती है। ऊर्जा और कार्य दोनों की विमा एक ही होती है, ये आपको अच्छे से याद रखना है। ऐसे मैं आपको बता दूं वेग और गति की, वेग और गति की यहाँ पर दोनों की भी विमा समान होती है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा भारत के पश्चिमी तट पर एक नगर या शहर नहीं है? तो दोस्तों गोपालपुर जो है एक पश्चिमी तट पर नहीं है, ये आपको अच्छे से याद रखना है। सूरत, कारवार, मंगलौर, ये तीनों के तीनों भारत के पश्चिमी तट पर हैं। अगले एक प्रश्न की ओर चलेंगे दोस्तों, जो कि आपके लिए बढ़िया से रहने वाला है, ध्यान सुनेंगे। निम्न में से किस मंदिर में आपको गोपुर दिख जाएंगे? तो गोपुर आपको कहाँ पर दिखने वाले हैं? तो गोपुर जो आपको दिखने वाले हैं वो आपको तमिलनाडु में गोपुर दिखेंगे। तो तमिलनाडु के शिव मंदिर चिदम्बरम में आपको गोपुर दिख जाएंगे। तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, आरबीएल, दोस्तों आरबीएल बैंक का कॉर्पोरेट कार्यालय कहाँ पर स्थित है? तो आरबीएल बैंक का कॉर्पोरेट कार्यालय जो है वो मुंबई, ऑप्शन बी मुंबई में स्थित है। आरबीएल बैंक का कॉर्पोरेट कार्यालय जो है मुंबई में स्थित है। बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना डैश वर्ष में की थी। तो बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना 1526 में की थी। बाबर के बाद कौन मुगल साम्राज्य का शासक बना था? तो अकबर, ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। अकबर के बाद कौन बना था? जहांगीर। जहांगीर के बाद शाहजहां। ये भी आपको क्रम याद रखना है। अगला प्रश्न, भूकंप या विस्फोट जैसे आवेग द्वारा उत्पन्न प्रत्यास्थ तरंग को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों भूकंप या विस्फोट जैसे आवेग द्वारा उत्पन्न प्रत्यास्थ तरंग को भूकंपी तरंग कहा जाता है। तो आपका जो है ऑप्शन बी भूकंपी तरंग बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो भूकंप या विस्फोट जैसे आवेग द्वारा उत्पन्न प्रत्यास्थ तरंग को क्या कहा जाता है? ऑप्शन बी भूकंपी तरंग कहा जाता है। अगले प्रश्न की चलेंगे। वीर सुरेंद्र साई निम्न स्थान के रहने वाले स्वतंत्रता सेनानी थे। तो दोस्तों वीर सुरेंद्र साई जो हैं वो कहाँ के रहने वाले स्वतंत्रता सेनानी थे? तो ऑप्शन आपका बी उड़ीसा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन होम्योपैथी के संस्थापक हैं? तो दोस्तों होम्योपैथी के संस्थापक हैं वो कौन है? सैमुअल हैनीमैन। तो सैमुअल हैनीमैन आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सैमुअल।
तो सैमुअल हैनीमैन होम्योपैथी के संस्थापक हैं। अगर मैं बात करूं रॉबर्ट कोच, तो रॉबर्ट कोच जो है टीबी बैक्टीरिया के संस्थापक हैं। टीबी बैक्टीरिया की खोज किसने की थी दोस्तों? तो टीबी बैक्टीरिया की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। ऐसे ही दोस्तों मैं आपको और भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता दूं। अगर मैं बात करूं दोस्तों डीएनए की खोज किसने की थी, तो डीएनए की खोज जो है डीएनए, डीएनए की खोज जो है दोस्तों किसने की थी? वॉटसन और क्रिक ने की थी। किसने की थी दोस्तों? वॉटसन और क्रिक ने। तो आपको ये भी अच्छे से याद रखना है, वॉटसन और क्रिक ने डीएनए की खोज की थी। ऐसे ही दोस्तों मैं आपको और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दूं तो आप ध्यान से सुनना। तो डीएनए के बाद अगर मैं आपसे बात करूं रक्त परिवर्तन या फिर रक्त परिसंचरण की खोज किसने की थी, तो दोस्तों मैं आपको बताऊं रक्त परिसंचरण की खोज, रक्त परिसंचरण, रक्त परिसंचरण, रक्त परिसंचरण की खोज जो की थी दोस्तों कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। तो कार्ल लैंडस्टीनर आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। कार्ल लैंडस्टीनर ने रक्त परिसंचरण की खोज की थी। तो कार्ल लैंडस्टीनर ने रक्त परिसंचरण, रक्त परिसंचरण की खोज की थी। ऐसी ही मैं अगर बात करूं और ही इंपॉर्टेंट, तो चेचक के टीके की खोज किसने की थी? ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। चेचक के टीके की खोज, चेचक के टीके की खोज, चेचक के टीके की खोज जो दोस्तों की थी वो किसने की थी दोस्तों? तो आपको ध्यान रखना है एडवर्ड जेनर। एडवर्ड जेनर ने टीके की खोज की थी, चेचक के टीके की खोज की थी। तो चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। एडवर्ड जेनर ने, एडवर्ड जेनर ने खोज की थी। जेनर, एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की थी। ऐसे ही दोस्तों और इम्पोर्टेंट हैं, आपको ध्यान रखना है, जैसे कि बैक्टीरिया, बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? तो दोस्तों बैक्टीरिया की जो खोज है आपको याद रखना है, बैक्टीरिया की खोज जो है बैक्टीरिया, बैक्टीरिया की खोज जो है आपको अच्छे से याद रखना है ल्यूवेन हॉक ने की थी। ल्यूवेन हॉक, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता रहा हूं दोस्तों, जो कि आपके एग्जाम में छपने वाले हैं। अगर मैं बात करूं डायबिटीज की खोज, डायबिटीज, डायबिटीज जो मधुमेह रोग हो जाता है, डायबिटीज हो जाता है, डायबिटीज की खोज किसने की थी? तो बैटिंग ने की थी, ध्यान रखना, बैटिंग ने की थी। बैटिंग, डायबिटीज की खोज किसने की थी? बैटिंग ने की थी, जो आपको अच्छे से याद रखना है। ऐसी एंटीजन की खोज किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने। तो ये छोटी छोटी आपको खोजों को ध्यान रखना है। अब हम चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। मैसूर महल डैश का निवास स्थान था। तो दोस्तों मैसूर महल जो है बोडे यारों का निवास स्थान था, जी आपको ध्यान रखना है, जो कि दक्षिण भारत में आपको मिलने वाला है, दक्षिण भारत में मैसूर महल बोडो यारों का निवास स्थान था। अगला प्रश्न, द्रव में दाब का मान प्राप्त करने के लिए प्रणोद को किससे विभाजित किया जाता है? तो दोस्तों अगर मैं बात करूं दाब बराबर क्या होता है, तो दाब बराबर जो होता है थ्रस्ट, थ्रस्ट को क्या कहा जाता है? बल कहा जाता है। थ्रस्ट को प्रणोद भी बोल देते हैं। तो किससे भाग देंगे हम? एरिया से भाग देते हैं। अगर मैं बात करूं प्रेशर is equal to क्या होता है, तो pressure is equal to force upon area, मतलब बल बटे क्षेत्रफल, फोर्स पर यूनिट एरिया, दाब बराबर बल या प्रणोद बटे क्षेत्रफल। अगले प्रश्न की ओर जाने से पहले हम दोस्तों अब आपसे लेंगे विदाई। आशा करूंगा कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी और अंत वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शुक्रिया, धन्यवाद, प्रणाम, जय हिंद।